नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
डॉक्टर का आरोप, सैलाना विधायक ने मांगे एक करोड़, डोडियार बोले खुद बीस लाख लेकर आया, मैंने कहा एक करोड़ देगा तो भी नहीं लूंगा। रतलाम जिले के बाजना में मेडिकल चलाने वाले एक बंगाली डॉक्टर ने सैलाना विधायक कमलेश्वर डोडियार पर एक करोड़ रुपए मांगने का आरोप लगाया है। डॉक्टर ने शुक्रवार को एक वीडियो जारी किया है। विधायक डोडियार का कहना है कि बाजना में तीस साल से अवैध रूप से मेडिकल का संचालन किया जा रहा है। मैंने खुद कार्रवाई के लिए तीन घंटे धरना दिया है। बाजना में रहने वाले तपन राय मां मेडिकल का संचालन करते हैं। वीडियो में तपन राय कह रहे हैं कि उन्नीस फरवरी को करीब चार बजकर दस मिनट पर विधायक साहब का कॉल आया। उन्होंने कहा कि तुम अवैध रूप से मेडिकल चला रहे हो, मुझसे मिलो नहीं तो ठीक नहीं होगा। उसी दिन मैं उनसे मिलने गया। उनके गार्ड ने मेरी चेकिंग कर मोबाइल बाहर ही रख लिया। मैं अंकल को साथ ले गया था लेकिन उन्हें बाहर कर दिया। मुझसे पूछा गया कि क्या डिग्री है, मैंने कहा कि फार्मासिस्ट हूँ। तब उन्होंने यानी कि विधायक ने कहा कि मेरे क्षेत्र में रहने नहीं दूंगा। उन्होंने धीरे से इशारा किया कितने दे सकते हो। शुक्रवार को मेरे मेडिकल स्टोर पर आकर बैठ के मुझे कहा कि हमारे विधायक प्रतिनिधि दशरथ डिंडोर को बात करने के लिए भेजा था, उनसे बात क्यों नहीं की, मौका दिया तो नौबत यहाँ तक नहीं आती। जाते जाते कहते गए कि तेरे को जेल भेजकर मारूंगा। तीन घंटे मेडिकल दुकान पर बैठे रहे विधायक। शुक्रवार को विधायक कमलेश्वर डोडियार बाजना पहुंचे। तीन घंटे तक मेडिकल दुकान पर बैठे रहे। स्वास्थ्य अधिकारियों को बुलाया, बाजना बीएमओ पहुंचे, पंचनामा बनाया। इसके बाद सभी चले गए। वहीं डोडियार से बात की तो उनका कहना था कि मैंने दुकान सील कराने के लिए तीन घंटे तक दुकान के अंदर धरना दिया है। एक डॉक्टर के पास एमबीबीएस, बीएचएमएस और क्लिनिकल का लाइसेंस होना चाहिए। जो व्यक्ति मुझ पर आरोप लगा रहा है वह पिछले तीस साल से बाजना में अवैध रूप से प्रैक्टिस कर रहा है, अवैध रूप से गर्भपात कर रहा है, गरीब लोगों को ठगता है। मेरे द्वारा पूर्व में सीएमएचओ को दुकान सील करने का पत्र भी लिखा है। बाजना क्षेत्र में तीन हजार बंगाली झोला छाप हैं जिनका ये नेता है। ये खुद मेरे पास बीस लाख रुपए लेकर आया था, काम करते रहने को कहा था। तब मैंने कहा कि एक करोड़ भी देगा तो नहीं लूंगा। जो आरोप लगाए वे गलत है। मेडिकल संचालक तपन राय ने बताया कि उसने कहा कि पिछले तीस साल से मेडिकल संचालन नियमानुसार कर रहा हूं। मेरे पास फार्मासिस्ट की डिग्री है और मेडिकल का भी लाइसेंस है। विधायक द्वारा सैलाना के उनके सरकारी आवास पर बुलाया गया। पूछा गया कि क्या क्या डिग्री है। आदिवासियों के साथ लूटपाट करता है। उन्होंने कहा कि मुझे सांसद का चुनाव लड़ना है, दस करोड़ रुपए लगेंगे। एक कागज पर एक करोड़ लिख कर दिया। तब मैंने कहा कि मैं खुद को भी बेच दूं तब भी इतने रुपए नहीं दे पाऊंगा। तब उन्होंने कहा कि ये तेरी प्रॉब्लम है, तू जेल जाने के लिए तैयार है। तपन राय का कहना था कि मैंने आगे होकर विधायक से क्यों मिलने जाऊंगा, बीस लाख रुपए तो आज तक नहीं कमाए, तो मैं इतने रुपए कैसे उन्हें देने जा सकता हूँ।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार न्यूज।